चाहें कितना भी तीब्र पेट में दर्द केवला हो, सिर्फ एक बार खालेजे, दर्द इतना ज़ादी ठीक हो जागा कि नमस्कार कभी-कभी ज़्यादा मसालेदार भोजन कर लेने से, या फिर कभी-कभी लगातार पेट में गैस वो कब्ज हो जाने से, हमारे पेट में दर्द सुरू हो जाता है और दोस्तों, पेट दर्द एक आम समस्चा है, जो कि कभी ने कभी तो हर किसी को जहलना ही पड़ता है और परेशानी तब बढ़ जाती है, जब या दर्द रात्री में सुरू हो जाता है, और जब हमारे पास कोई भी दवाई नहीं होती है तो बहुत ज़दा परेशानियों का सामना करना पड़ता है तो आज के इस वीडियो में मैं अपसे एक ऐसा घरलों उसका सेर करने जा रहा हूँ जो कि दोस्तों इतना कारगर है कि 5 मिट के अंदर ही आपके पेट के दर्द को दूर करतेगा साथ ही अगर आपके पेट के अंदर गैस भी बना हुआ है एसरीटी के समस्या है तो उसे भी दूर कर देगा तो आप इस वीडियो को पूरा देखें तो चलिया ये सुरू करते हैं तो दोस्तों आपको इस रिमेडि को अपने हथलियों पर ही त्यार करना है और सबसे पहले आप यहाँ पर लिजिए ये दोस्तों आजवाइन को आजवाइन पेट से समदित समस्याओं जैसे की गैस, एसरीटी और पेट में मरोड के इलाज में आजवाइन बहुती लाबकारी होता है क्योंकि अजवाइन में रसायनिक थाइमोल की मतर अधिक होती है जो पेट में गैस बनने की परकिरिया को रोकता है साथ ही या कब्ज की समस्या होने से रोकता है यही कारण है कि अजवाइन आम तोर पर पाचन रोगों के लिए जाना जाता है साथ ही इसका पर्योग बच्चों और सिस्यों को भी करा जाता है तो आप यहाँ पर एक चोथाई चमह जितना अजवाईन को अपने हथलियों पर ही ले लिजे और फिर आपको यहाँ पर अगला चीश लेना है ये दोस्तो सेंधा नमक को अगर आपके घर में सेंधा नमक नहीं है तो आप यहाँ पर सफेद नमक का भी परियोग कर सकते हैं तो आप यहाँ पर अपने स्वाद अनुसार सेंधा नमक को ले करके अपने हथलियों पर ही ले लिजे कुछ इस तरह से और फिर आपको इन दोनों को अपने अंगुठों की सहायता से अच्छे से मसलना है जिसे कि जो हमारा यहांपर अजवाइन है उसका गूण नमक के अंदर समाईत हो जाए साथ ही नमक का गूण अजवाइन में भी समाईत हो जाए और जब आप इन दोनों को अच्छे से मिस दें तो आप इसे फाक लें आपको यहाँ पर ध्यान अखना है दोस्तों और जबाइन थोड़ा सा करवा लगता है तो आपको थुकना नहीं है आपको इसे घोट लेना है भाकने के बाद उपर से चार से पांच घोट के बराबर गुनगने पानी को पी लेजे जब आप ऐसा करेंगे तो देखेंगे पांच मिट के अंदर ही आपके पेट का दर्द छूम अंतर हो जाएगा साथ ही अगर आपके पेट के अंदर गैस पना हुआ है SDT के समझा है तो उसे भी खत्म कर देगा तो आप ऐसा करके देख सकते हैं तो उम्मिद करता हूँ आज की जनकारी आपको बहुत ही पसंद आई होगी हमने कुछ नया आप लोगों से सेर करने की कोशिस की है अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजे हमेरे चैनल पर पहली बराय है तो हमेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे हम ज़लने जूरते हैं आप से किसी और नही जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तो